Hello everyone, my name is Akanksha Vishnoi. Welcome back to my YouTube channel Study with Akansha. Hope you all are well. So guys, आज का हमारा ग्रामर का टॉपिक रहेगा degrees of comparison. चलिए इसे डिटेल में एक बार समझते हैं। रूल्स, degrees of comparison तीन प्रकार की होती हैं, थ्री टाइप्स की होती हैं degree of comparison. First is positive, second is comparative and third is superlative. अब सबसे पहले देखते हैं पॉजिटिव। positive degree में किसी वस्तु या व्यक्ति के साधारण गुण या दोष, जो भी उसमें अवगुण होते हैं वो प्रकट होते हैं। किसी भी सेंटेंस में व्यक्ति की अच्छाई या बुराई का उसमें पता चलता है। Second is comparative degree. Compare, comparative यानी कि किसी दो व्यक्ति या दो वस्तुओं की तुलना करना, उसे कहते हैं comparative degree. comparative degree में व्यक्तियों या वस्तुओं के गुण या दोषों की तुलना होती है। इसमें कंपैरेटिव के यूज के बाद से के लिए then का यूज किया जाता है। कहीं पे भी कोई भी दो व्यक्ति या दो वस्तुएं होंगी तो उसकी वहां पे comparative degree में तुलना की जाएगी, कंपेयर किया जाएगा आपस में। सो गाइस, पूरे टॉपिक को अच्छे तरीके से समझने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें। एंड अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लग रही है then please like, share, subscribe and press the bell icon, ताकि आप लोगों को मेरे फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन सही समय पर मिले। चलिए अब आगे देखते हैं। सी पॉइंट है हमारा superlative degree. First is positive, second is comparative and third is superlative degree. Superlative degree में सर्वोच्च क्रम यानी कि हाईएस्ट नंबर डिग्री की डिग्री होती है। तुलना में से की इंग्लिश then के स्थान पर ऑफ लगाई जाती है। मींस हाईएस्ट नंबर डिग्री होती है superlative degree में। हाईएस्ट नंबर क्या होती है? सपोज एक वर्ड है ओल्ड, ये हो गई हमारी पॉजिटिव, ओल्ड यानी कि पुरानी। सेकंड is older यानी कि उससे पुरानी, ओल्ड ओल्डर, ओल्ड से पुरानी older. And third one is oldest, oldest यानी कि सबसे पुरानी। जो तो जो ये हमारी लास्ट नंबर की डिग्री होती है ये होती है हाईएस्ट नंबर की डिग्री, ये होती है हमारी superlative degree.
फॉर एग्जाम्पल देख लेते हैं एक बार, no other city in U P is so big as Kanpur. कोई भी सिटी इतनी बड़ी नहीं है यूपी में जितनी की कानपुर। तो यहाँ पे कानपुर की अच्छाई बता बताई जा रही है, यानी कि उसके गुण बताए जा रहे हैं यहाँ पे। तो ये हो गई यहाँ पे हमारी positive degree, positive degree. So अब सेकंड एग्जांपल है हमारा, Kanpur is bigger than any other cities in U P. ये यहाँ पे है हमारी comparative degree, क्योंकि यहाँ पर तुलना की जा रही है किसकी, कानपुर की यूपी की अदर सिटीज से। Kanpur is bigger than any other cities in U P. Kanpur U P की अदर सिटीज से बड़ा है, यूपी की अदर सिटीज की तुलना में बड़ा है। तो यहाँ उसकी उससे कंपेयर किया जा रहा है। एंड थर्ड आती है हमारी superlative degree, Kanpur is the biggest city in U P. तो यहाँ पे उसे सबसे ऊंचा बताया गया है कि कानपुर यूपी की सबसे बड़ी सिटी है, बिगेस्ट सिटी, सबसे बड़ी सिटी है। तो ये होती है हमारी superlative degree. So guys third rule आता है हमारा जूनियर, सीनियर, इंफीरियर, सुपीरियर, जिनके लास्ट में आई ओ आर लगा है, आदि ऐसे शब्द हैं जिनके लास्ट में आई ओ आर लगा होता है। देख सकते हैं आप, जूनियर, सीनियर, इंफीरियर, सुपीरियर, सबके लास्ट में आई ओ आर का यूज हुआ है। अतः उनके साथ then का यूज नहीं होता है, बल्कि then के स्थान पर टू का यूज किया जाता है। कोई भी comparative degree होगी, अगर उसके लास्ट में आई ओ आर का यूज हुआ है किसी वर्ड के लास्ट में, तो वहां पर then का यूज नहीं होगा, बल्कि किसका यूज होगा, टू का। ये रूल आपको ध्यान रखना है। फॉर एग्जाम्पल, राम मुझसे छोटा है, Ram is junior to me. तो लास्ट में क्या आ गया है, जूनियर में आई ओ आर। तो यहाँ पे ये Ram is junior than me ये नहीं आएगा comparative degree होते हुए भी, बल्कि क्या आएगा, टू का यूज होगा। क्यों? क्योंकि जूनियर में हमारा लास्ट में आई ओ आर का यूज हुआ है। Fourth rule is superlative degree के एडजेक्टिव से पहले दा का यूज होता है। जो भी हमारी superlative degree का सेंटेंस होगा उसमें एडजेक्टिव से पहले हमेशा किसका यूज होगा, दा से। ये रूल ध्यान रखना। एंड गाइस, एडजेक्टिव के ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखी है, तो अच्छे तरीके से एडजेक्टिव के बारे में समझने के लिए आप वो वीडियो जरूर देखें। एडजेक्टिव किसे कहते हैं? जो भी किसी नाउन या प्रोनाउन की हमारी विशेषता बताता है वो होता है हमारा एडजेक्टिव। फॉर एग्जाम्पल देखिए आप, आशीष कक्षा में सबसे मोटा लड़का है।
Ashish is the fattest boy in the class. यहाँ पर ये हमारी superlative degree, fat, fatter, fattest, fattest boy in the class. तो यहाँ पर नाउन की विशेषता बताई जा रही है कि वो कैसा है, सबसे मोटा है। और उससे पहले हमारा किसका यूज हुआ है, दा का यूज हुआ है, जैसा कि मैंने रूल में बताया था आप लोगों को, superlative degree के एडजेक्टिव से पहले दा का यूज होता है। आशीष कक्षा में सबसे मोटा लड़का है, Ashish is the fattest boy in the class. अब देखिए सेकंड सेंटेंस, यह चर्च हमारे नगर में सबसे पुराना है। This church is the oldest one in our city. तो यहाँ पे चर्च की विशेषता बताई गई है कि वो कैसा है, सबसे पुराना है। superlative degree है ओल्डेस्ट। तो ओल्डेस्ट से पहले हमने किसका यूज कर लिया, यहाँ पे दा का यूज किया है। ये रूल आपको ध्यान रखना है सेंटेंस बनाने से पहले। सो गाइस अब देखते हैं अपने कुछ एग्जाम्पल। फर्स्ट एग्जाम्पल देखिए, मदन बहुत मोटा है। Madan is very fat. यहाँ पे कौन सी डिग्री है हमारी, positive degree. क्यों? क्योंकि यहाँ पर नाउन की एक विशेषता बताई गई है, सिंपल सेंटेंस है, उसकी विशेषता बताई गई है, मदन बहुत मोटा है, मदन is very fat. अब सेकंड देखिए, मदन रमेश से अधिक मोटा है। तो ये हो गई यहाँ पे हमारी comparative degree, क्योंकि यहाँ पर किस तुलना की जा रही है मदन की रमेश से, कि मदन रमेश से अधिक मोटा है। Madan is fatter than Ramesh. तो यहाँ पर तुलना के लिए हमेशा किसका यूज होगा, then का यूज हमारा होगा। और सेकंड डिग्री आएगी fat fatter, Madan is fatter than Ramesh. Third, Madan कक्षा में सबसे अधिक मोटा लड़का है। तो ये हो गई हमारी superlative degree. क्यों? क्योंकि यहाँ पर बताया गया है सबसे अधिक मोटा, हाईएस्ट डिग्री का यहाँ पे यूज होगा। Madan is the fattest boy in the class. Madan class में सबसे मोटा लड़का है। सो गाइस, ये सेंटेंस अच्छी तरीके से बनाने के लिए आप लोग डिग्रीज और फॉर्म भी याद करना आप लोगों को बहुत ज़रूरी है। जब आपको पता होगा फैट की सेकंड डिग्री कौन सी है, फैटर, थर्ड है हमारी फैटेस्ट, तभी ये वहाँ पे आप सेंटेंस में इसका यूज कर सकेंगे। होप आप लोगों को कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा यहाँ पे। एंड गाइस, अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी है then please like, share, subscribe and press the bell icon, ताकि आप लोगों को मेरे फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन सही समय पर मिले। एंड कहीं भी कोई भी डाउट होता है आप लोगों को तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thank you so much.